let's take out your reader book and open page number 2424 students today we are going to learn about lesson number 2020 ouch i hurt my toe okay hurt मतलब दुखना चोड लगना तो मतलब आपके जो पेर है पेर के जो fingers होते हैं उनको हम toes कहते हैं तो चलो अब हम पहले hard words देखेंगे first hard word is sad मतलब दुखी next is far far मतलब दूर अंतर पे hurt मतलब चोट लगना या फिर दुखना like sing sing मतलब मतलब गाना next cut cut याने काटना या पर picture students leg okay आपका foot दिखाई दे रहा है आपको यह पर और उस पर arrow किसके ओर है fingers के ओर लेक के fingers के ओर arrow है तो निच्व वर्ड है टी ओई टो तो आपको यह जो fingers होते हैं इससे हम toe कहते हैं ओके यह one toe है और बाकिसे भी toes वोट इस रिक्षा एटो रिक्षा एउटो एटो रिक्षा एउटो एटो आर आए सी के रिक्षा एटो एटो डुख्यो आपको दूख्यो लड़का केता है I hurt my toe मुझे मेरे toe पर मतलब उंगली पर चोट लग गए है I can can not walk में चल नहीं सकता I have to go far मुझे बहुत दूर जाना है लेकिन मेरे पेर को चोट लग गी है इसलिए मैं चल नहीं सकता है इसा कुन के रहा है यह लड़का के रहा है किससे इस अंकल से नेक्स्ट अंकल केते हैं How can I help you मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ इसा कुन पूछ रहा है यह अंकल तो boy क्या के रहा है अंकल ने पूछा उस लड़के से कि मैं आपकी कैसे मदद कर सकता है तो लड़का क्या के रहा है मुझे आप ऑटो रिक्षा तक पूछने के लिए मदद कीजिए इसा कुन के रहा है यह लड़का के रहा है क्योंकि उसके पेर को उसके टोच को हर्ट हुआ है इसलिए वो किसके हिल्प ले रहा है इस अंकल की अगर रास्ते में किसी को चोड़ लगती है तो आपको भी इसे तरह हिल्प करनी चाहिए यह गूड मैनर्स होते है अगर आप दूसरों को हेल्प करोगे तो गॉड आपको हेल्प करेगा ओके हल्प ओदर गॉड बिल हेल्प स्यू तो स्टूड़न्स यह था हमारा फॉर लाइन का लेसन आपको स्लोली यह वर्ट्स रीड करने ओके लाइक दिस डव्लु एच र-e-r-y-o-u-s-a-d-s-a-d-s-a-d-y-r-u-s-a-d-s-a-d इस तरह स्टूड़न्स आपको हेल्प लाइन रीड करने प्रॉपर्ली थैंक यू